Hello everyone, welcome to Pinnacle. दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की वैकेंसी पर। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश वैकेंसी 2020-21। दोस्तों काफ़ी अच्छी खबर है, खासकर उन लोगों के लिए जो व्यापम की ही तैयारी कर रहे हैं, वो लंबे समय से इन वैकेंसियों का इंतजार कर रहे हैं। तो दोस्तों उन्हें बता दूं कि व्यापम में और मध्य प्रदेश में इन वैकेंसियों को लेकर हलचल होने लगी है और यही एक अच्छी खबर है, क्योंकि दोस्तों जब भी हलचल होती है तो वैकेंसियां आती ज़रूर है। दोस्तों कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग की बात करूं तो यह इन्होंने हेडलाइन बनाई है कि 2017 से ही निकल, नहीं निकली वैकेंसी, इसलिए अब सब इंस्पेक्टर के 1500 और आरक्षक आरक्षक के 15,000 पदों पर भर्ती की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लंबे समय से व्यापम में और एमपी में कोई वैकेंसी नहीं निकली है, तो इसे लेकर 1500 तो mpsi की भर्ती आने की उम्मीद है और 15,000 कांस्टेबल की। पर दोस्तों यहाँ पर बताना चाहूँगा कि कई न्यूज़पेपर में यह भी बताया गया है कि इसकी जो फाइनल वैकेंसी मानी जाती है वह 14,000 मानी जाती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बिना फिल्टर की बातें करता हूँ, कोई भी फिल्टर नहीं है। कई न्यूज़ पेपरों को देखने के बाद यह निष्कर्ष निकला है कि फाइनली जो वैकेंसी आने की उम्मीद हम कर सकते हैं वह 14,000 वैकेंसी कर सकते हैं, जिसमें सब इंस्पेक्टर और एमपी कांस्टेबल की भर्तियां होगी। दोस्तों अगर इन वैकेंसी की बात करें तो यह संभवतः है जो भर्तियां होगी वह स्कूल और कॉलेज की परीक्षाओं के बाद आयोजित की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अभी स्कूल और कॉलेज के एग्ज़ाम रहे हैं, तो ये जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं वह इन स्कूल एग्ज़ाम के बाद इन पर डिसीजन लिया जाएगा। दोस्तों अगर बात करें तो jail pahari के लिए तो एमपी में एमपी की जो साइट है, पीवी की साइट है, उस पर अपडेट भी कर दिया है। यहाँ आप देख सकते हो कि jail pahari रिक्वायरमेंट टेस्ट 2020। और दोस्तों अगर इसकी फॉर्म भरने की तारीख की बात करें तो यह 24 अक्टूबर 2020 को इसके फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खबर है व्यापम के जो स्टूडेंट हैं और लंबे समय से तैयारी के लिए बैठे हैं। दोस्तों मैं पहले भी कहता था कि यह एक गोल्डन चांस है, इसका सदुपयोग करें, क्योंकि जो लोग इस लॉकडाउन में पढ़ रहे होंगे वो आपसे कितनी आगे निकल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको तैयारी कंटिन्यू रखना है, क्योंकि व्यापम ऐसी वैकेंसियाँ लाता है। अगर पिछले तीन साल से तो कोई वैकेंसी नहीं आई, लेकिन अब जो वैकेंसी आना स्टार्ट होगी तो आपको समझ ही नहीं आएगा कि किस एग्ज़ाम के को तैयारी करें और किस एग्ज़ाम को छोड़ें। तो दोस्तों यहाँ पर आप परफेक्ट प्रिपेयर रहें, क्योंकि कोई भी वैकेंसी ऐसे आएगी और एक साथ आएगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर भी उन्होंने ग्रुप थ्री और ग्रुप टू और saubgroup 4 के लिए अपडेट कर रखा है। और अगर इसके डेट की बात करें तो सितंबर 2020 में इसके फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएंगे दोनों वैकेंसियों के, ग्रुप थ्री और ग्रुप टू और ग्रुप फोर के लिए भी। तो दोस्तों आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि यह जो वीडियो है बिना फिल्टर की है और जो भी चीज़ें हैं वो काफ़ी कुछ खोजबीन करने के बाद मैं यहाँ तक आपको दे रहा हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.